दिल्ले के वसंद विहार में दे चॉकलेट रूम में कैरबियन दीब समूख से कारिक्रम कायजन किया गया जी टी टी सी आई ने वैवसाईक संभावनाओं इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को समझने के लिए भारतिय वैपारियों के लिए मेर्तपोर बैठक रखी जिसमें राजदूतों और राजनाईकों ने भी शिरकत की कारिक्रम में देश के उच्चायुक्त त्रिनिदाद और टबैगो सुरिनाम देश के राजदूत अफगानिस्तान के उपराजदूत और केनिया के राजनाईक साहित कई वरिष्ट अतिती भी मौझूद रहे एदरान जी टी टी सी आई के अध्यक्ष डॉक्टर गौरव गुपता ने सभी वहमानों को स्मित्य चिन भीट कर उनका स्वागत किया आज इटी सी आई ने क्रेवेन ऐलेंड में वेपारी की संभावनाओं का और जो अपर्चुर्टिस अवलेबल हैं बिजन्स के लिए उनके लिए एक सैमिनार और मिटिंग का आयोजन किया जिसमें अमबैज़र आफ सूरी ट्रिनेटेंट टबैकर इस एक्सिलेंशी डॉक् प्लस हमारे साथ अफगानिसान के डिप्टी अमबैज़र और केनिया के डिप्लोमेट मिस्टर पैट्रिक ने भी भाग लिया इसके साथ हमारे जीटी साही के मेंबर्स और कई वेपारियों ने और संगटों ने भाग लिया आज एक्सिलेंशी ने एक खुश्याद प्रेइ आइलेंड के साहथ उसका यहां डाटा प्रस्थूत किया एक्ष्टर प्रस्थूत किया जिससे काहबी चीज़ें आज क्लियर होई वेपारियों के मन में कि हम लोग क्या ओके यह एवेंट Спेशुले जीटी टी सी आई लांच किया है जीटी टी सी आई ने इसमें डिफ्रें मेट थी स्पेशली एंड आइम सो हपी कि एक्सिलेंसी मेरी जेगे पर आये हैं और इस रिली ऑनर टू मी करिकरम में तुरिनदाद और टूबागो देश के महा महीम डॉक्टर रोजर गोपाल ने अपने देश की व्यपारी की संभावनाओं की जान करें दी इस दोरान उन्होंने न्यूज इंडिया के हेड अव स्पेशल अफेस परशांद शर्मा से खास बात चीत की देशों के साथ व्यपार की क्या संभावना इसको लेकर एक महत्पूर बैठक का आयोजन दिल्ली में व्यपारियों के साथ हुआ जिसे त्रिनाद टूबागो देश के उच्छायुक्त महा महीम डॉक्टर रोजर गोपाल ने संभूदित किया हमारे साथ डॉक्टर रोजर पाल जी हैं बात करने के लिए यह उनसे बात करते हैं एक्सलेंसी वाइड यू इन्वाइट ट्रेडर्स तो कम टिनाट टूबागो वाट इस पेसिलिटी ओफ यॉवर आइसलेंग Well thank you for having me, and Trondhant and Tobago, India share a very deep bilateral relation, there are huge opportunities for both countries where we can explore competitive advantage, where both countries can benefit from the quality of goods and services offered. India has a variety of goods that the world needs, especially in the area of pharmaceuticals, biotechnology, information technology and agriculture. Trondhant and Tobago is known for its hydrocarbons, its energy sector and also its manufacturing sector. So I think such collaboration can only help benefit both countries in so many ways. Cameraman Shiv Kumar के साथ Prashant Sharma, News India, Delhi